Hello friends, welcome back to Prem Bhatia. यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो इस वीडियो में हम एक Experiment करेंगे या एक कथन को सिद्ध करेंगे। तो हमारा कथन है कि Sodium flouride vial में सैंपल कलेक्ट करने पर व्यक्ति का Blood sugar कांस्टेंट रहता है, लो नहीं होता है। तो इस कथन को हम एक प्रयोग के द्वारा सिद्ध करेंगे कि यह कथन सत्य है या असत्य है। तो इस प्रयोग को करने के लिए हमें कुछ सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें पहला है Sodium flouride सैंपल्स, दूसरा है EDTA सैंपल, जो कि हमारे जो रीडिंग आएगी उसको कंपेयर करेगा Sodium flouride की रीडिंग से। इसके अलावा आपको चाहिए glucometer, glucose strips, test tube rack और ड्रॉपर। तो अब बिना देरी किए सीधे चलते हैं टेस्ट के प्रोसीजर पर। तो टेस्ट के प्रोसीजर में हमें Blood sugar करना है ग्लूकोमीटर से। आप जानते हैं Blood sugar ग्लूकोमीटर से किस प्रकार की जाती है, और अगर नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो में जान पाएंगे। तो सबसे पहले हमारे सामने दो सैंपल है, दोनों एक ही पेशेंट के अलग-अलग ट्यूब में सैंपल लिए गए हैं, EDTA और flouride vial में, और इसी सैंपल को हम कंटिन्यू यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले जब हमने सैंपल कलेक्ट किया है, ब्लड सैंपल लेने के तुरंत बाद ही इस सैंपल की हम Blood sugar की रीडिंग लेते हैं। तो सबसे पहले हम EDTA सैंपल की Blood sugar देख लेते हैं। Blood sugar करने के लिए आपको एक ग्लूकोमीटर लेना होता है, उसमें जो स्ट्रिप दी गई है उसको इंसर्ट करना है और उसमें ब्लड की एक ड्रॉप आपको टच करवानी है, जिससे कैपिलरी एक्शन से ब्लड स्ट्रिप्स के द्वारा ग्लूकोमीटर रीडिंग देगा। तो EDTA सैंपल में इस व्यक्ति की शुगर आई है 108 mg पर डेसीलीटर, और अब हम इसकी flouride vial से करेंगे तो देखेंगे इसकी शुगर कितनी है। तो यदि हम flouride vial से इस व्यक्ति की Blood sugar करते हैं तो इसका शुगर आता है 107। तो ऑलमोस्ट दोनों लगभग सेम ही है, अर्थात दोनों के रीडिंग में कोई मुख्य अंतर नहीं है। एक घंटे के बाद हम इन दोनों सैंपल की फिर से Blood sugar करेंगे तो आप देखेंगे कि EDTA सैंपल में सबसे पहले अगर हम Blood sugar करते हैं एक घंटे बाद तो इसकी Blood sugar आती है 93। और इसी प्रकार से यदि हम flouride vial से इसकी Blood sugar करते हैं तो इसकी आप रीडिंग देख रहे हैं 102। तो पहले घंटे में हम कह सकते हैं कि EDTA सैंपल में Blood sugar कम हुआ है पहले के मुकाबले, और flouride vial में थोड़ा सा कम हुआ है, जो कि हम नेगलेक्ट कर सकते हैं, अर्थात अगर किसी व्यक्ति का blood sugar plus minus ten M G या ट्वेंटी एम जी के बीच आता है तो हम इसको नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो एक घंटे बाद हमारा यह टेस्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके दूसरे घंटे में वापस इसको टेस्ट करेंगे। तो यदि हम दूसरे घंटे में इस व्यक्ति का Blood sugar करें EDTA सैंपल से, तो इसकी Blood sugar आती है 85। इसी प्रकार से यदि हम flouride vial से इस व्यक्ति की Blood sugar करते हैं, इस सैंपल की Blood sugar करते हैं, तो आप देखते हैं कि इसकी जो रीडिंग आई है वो है 100। अब हमारा तीसरा घंटा स्टार्ट हो गया है। चूँकि आप देखते हैं कि सैंपल काफ़ी समय तक पड़ा रहता है, तो इसको अगर आप टेस्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले इस सैंपल को, दोनों सैंपल को अच्छी तरीके से मिक्स करना है और उसके बाद ही टेस्ट को परफॉर्म करना है। तो तीन घंटे बाद यदि हम Blood sugar रिपीट करते हैं तो EDTA सैंपल से आप देख रहे हैं इसका Blood sugar आता है 74 mg पर डेसीलीटर। वायल के संबंध में हमने कुछ वीडियो जारी किए हैं जिसमें tube colour code, order of draw and how to use, इस प्रकार की जो हमने जानकारी दी है। तो आप देख सकते हैं इससे पहले हमने EDTA, fluoride, sodium citrate आदि ट्यूबों के बारे में जानकारी प्रदान की और इसकी जो कंटिन्यू सीरीज़ में आपको और भी जानकारी मिलती रहेगी। और यदि तीन घंटे बाद हम flouride vial में इसकी रीडिंग देखें तो इसकी रीडिंग आती है 103। इन तीन घंटों की सैंपल में अगर आप एक फ्लो देखें तो flouride सैंपल में कॉन्स्टेंटली सेम रिजल्ट आ रहा है, जबकि EDTA में आप देख रहे हैं रीडिंग में निरंतर कमी हो रही है। 108 से स्टार्ट हुआ 93, 85, 74, अर्थात लगातार कमी हो रही है, जबकि flouride vial में लगभग कॉन्स्टेंटली रीडिंग दिखा रही है। तो तीन घंटे बाद भी इस Experiment को हम कंटिन्यू रखेंगे। तो अब हम हर घंटे ना करके अब हम सीधे छः घंटे बाद देखेंगे कि इस व्यक्ति की Blood sugar में क्या परिवर्तन आता है दोनों ट्यूब में। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, क्योंकि हर घंटे में लैब में जाकर वापस इसको रीटेस्ट करने में काफ़ी मेहनत लगी है और हर घंटे लैब में उपस्थित होकर इसकी रीडिंग लेनी पड़ी। तो यदि हम अगर छः घंटे बाद EDTA सैंपल की रीडिंग लेते हैं तो आप देख रहे हैं इसकी जो रीडिंग आती है 56 mg पर डेसीलीटर, अर्थात लगभग आधी हो गई है। अर्थात जब हमने सैंपल कलेक्ट किया और उसके छः घंटे बाद जो Blood sugar है 50% तक कम हो गई है। इसी प्रकार से हम अगर flouride vial में टेस्ट करेंगे तो आप देख रहे हैं इसका Blood sugar आता है।
106, जो कि हमने इंस्टेंट जब Blood sugar किया था वो था 107, अर्थात इस रीडिंग में कोई भी परिवर्तन नहीं आ रहा है। अर्थात जो flouride ट्यूब में हमने सैंपल लिया है उसका जो रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है बिल्कुल परफेक्ट मिल रहा है। Experiment का जो हमारा नेक्स्ट घंटा था वो 12 आवर का था, लेकिन जब हमने टेस्ट स्टार्ट किया तो लगभग दोपहर के 1-2 बजे थे और जो वापस 12 घंटे हो रहे थे वो रात को लगभग 1-2 बजे हो रहे थे। इस कारण इस टेस्ट को 12 घंटे में परफॉर्म नहीं कर पाए क्योंकि रात को लैब में जाकर वापस रीटेस्ट करना होता था। लेकिन इसको हम 24 घंटे बाद वापस करके देखेंगे, अर्थात दूसरे दिन इसका क्या रिजल्ट रहा कि इसका रिजल्ट आपको मिलता है 91 एम जी पर डेसीलीटर। इस दौरान हमने जो सैंपल रखे थे वो रूम टेम्परेचर पर ही रखे थे, अर्थात फ्रिज में हमने इस सैंपल को स्टोर नहीं किया था, रूम टेम्परेचर पर ही सैंपल पड़े थे। और जब हमने EDTA सैंपल से इसकी रीडिंग लेनी चाहिए तो यह रीडिंग नहीं दे रहा था। काफ़ी स्ट्रिप हमने वेस्ट की, सात आठ बार टेस्ट किया, लेकिन कोई भी स्ट्रिप्स के द्वारा इसका रिजल्ट हमें नहीं मिला। तो इसका एक कारण ये हो सकता है कि शुगर इतनी लो हो गई है कि वह ग्लूकोमीटर नहीं दे पा रहा है। दूसरा कारण हो सकता है कि जो सैंपल रूम टेम्परेचर पर पड़ा था तो इसकी जो कंसिस्टेंसी अधिक हो गई होगी, तो इस कारण यह स्ट्रिप्स उस सैंपल को नहीं पढ़ पाई। तो यह प्रयोग इस कथन को सिद्ध करता है कि sodium fluoride में सैंपल कलेक्ट करने पर व्यक्ति के Blood sugar कांस्टेंट रहता है, उसमें परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है। तो हमने 0 से लेके 24 घंटे तक की जो रीडिंग है वो आपने देखी और आप देख रहे हैं कि इसमें कुछ अधिक परिवर्तन नहीं आए। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे पहले यदि आप चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। चलिए मिलते हैं अगले एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you very much.